तो hello friends, welcome to my channel visa quest. आज हम Indefinite leave remain और ब्रिटिश सिटीजन इन दोनों के बीच की सिमिलैरिटीज़ एंड डिफरेंसेस के बारे में बात करेंगे। uk immigration लॉ के कॉम्प्लेक्स को समझने के लिए किसी भी व्यक्ति के लिए रेसिडेंसी और सिटीजनशिप इन दोनों को समझना बहुत ज़रूरी है। ILR indefinite leave to remain व्यक्ति को किसी भी immigration टाइम रिस्ट्रिक्शन के बिना यूके में रहने का अधिकार देता है और दूसरी तरफ British citizenship यूके के नागरिक के रूप में उसे मान्यता देती है, जो यूके में निवास करने का पूर्ण अधिकार देती है। हालांकि दोनों कुछ निश्चित अधिकार और विशेषाधिकार भी प्रदान करते हैं, फिर भी इनमें कुछ इम्पोर्टेंट डिफरेंसेस है। जानेंगे what is indefinite leave to remain. Indefinite leave to remain एक ऐसी immigration स्टेटस है जिसके द्वारा हमें राइट ऑफ रेसिडेंस मिलता है और immigration टाइम रिस्ट्रिक्शन से छुटकारा मिलता है। अब इन दोनों की सिमिलैरिटीज़ के बारे में हम बात करते हैं। दोनों में यूके में रहने का अधिकार मिलता है। उसके अलावा NHS, right to study, work और पब्लिक फंड जैसे एक्सेस करने का भी अधिकार मिलता है। अब अनुपस्थिति एब्सेंस के बारे में बात करते हैं। तो एब्सेंस ये सबसे बड़ा डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। British citizenship जीवन भर बनी रहती है, जब तक आप जिंदा रहते हैं तब तक आप British citizenship बने रहते हैं। यूके से कई सालों तक बाहर रहने पर भी इस इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जबकि ILR में लॉन्ग टाइम तक बाहर रहने से आपके इस स्टेटस में फ़र्क पड़ता है, आपका ILR लॉस्ट भी हो सकता है। अगर कोई व्यक्ति दो वर्षों से अधिक यूके से बाहर रहता है तो उसकी ILR ख़त्म हो जाती है। सेम वैसे ही अगर किसी को सेटल स्टेटस मिला है ईयू सेटलमेंट स्कीम के तहत, तो वह व्यक्ति पाँच साल से ज़्यादा यूके से बाहर नहीं रख सकता, वरना उसकी सेटल स्टेटस भी ख़त्म हो जाएगी। british passport एक और अंतर है कि ब्रिटिश नागरिक के रूप में स्वाभाविक होने के बाद आप british passport के हकदार होंगे। ये एक महत्वपूर्ण फ़ायदा है क्योंकि आप वीज़ा मुक्त देशों में ट्रैवल कर सकते हैं। और अगर आप जिस देश से है और वो देश आपको डबल नेशनलिटी अलाउ करता है तो आप british passport के साथ साथ अपनी पुरानी नेशनलिटी भी रख सकते हैं। अब बात करते हैं वोटिंग राइट्स के बारे में। एक बहुत बड़ा डिफरेंस दोनों के बीच में यह भी है कि ब्रिटिश सिटीजन के पास मतदान का पूरा अधिकार होता है और वो किसी पद के लिए खड़ा भी रह सकता है, जबकि Indefinite leave remain वाले सिटीजन को सिर्फ वोट करने का अधिकार है। इसके अलावा वो किसी मतदान प्रक्रिया में खड़े नहीं रह सकते, किसी भी चुनाव के लिए खड़े नहीं रह सकते।
तो ये था आज का वीडियो कुछ सिमिलरिटी और डिफरेंसेस ILR और british passport के बारे में। तो अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, शेयर और लाइक करना ना भूलें।